नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आजकल एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसका प्रयोग काफ़ी बढ़ता जा रहा है, तो उस विषय में बात करेंगे कि वो क्या होता है और कितने प्रकार का होता है। तो उसको जो बोलते हैं sensor. तो sensor कितने प्रकार का होता है और sensor का क्या काम होता है, तो दोस्तों आज इस विषय में बात करेंगे। वीडियो बने रहे लास्ट तक और वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब करके ऑल बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि sensor क्या होता है। तो आप देखेंगे sensor एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस है, सिलेक्ट sensor एक ऐसा डिवाइस है जो भौतिक परिस्थिति यानी किसी भी कंडीशन को माप लेता है या उसको रिकॉर्ड करने का काम करता है या उससे जैसे जवाब भी दे। इस तरह से बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के sensor आए हुए हैं जो अलग-अलग कंडीशन में अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग उपयोग में लाए जाते हैं। अब देखेंगे इसका जो, जो इसका अधिक से अधिक प्रतिक्रिया और सफल हैंडलिंग के इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक sensor का उपयोग किया जाता है। तो जो इलेक्ट्रॉनिक sensor है आज के टाइम में काफ़ी बढ़ गया, बाइकों में, कारों में और ज़्यादातर तो इंडस्ट्री में तो पहले से ही लग के आ रहा था, लेकिन आज के डेट में बाइक, कार और बहुत सारे घर के डिवाइस हैं जो जहाँ पे लगा होता है और इसका उपयोग हो रहा है, लेकिन हमें पता नहीं चलता कि ये क्या चीज़ है। तो आप देखेंगे दोस्तों कि ये कितने प्रकार का होता है। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि जो एक sensor होता है जो temperature sensor होता है, जो टेम्परेचर का टेम्परेचर को मापता है, चाहे वो आपका चीलिंग हो या, या कूलिंग हो या हीटिंग हो, किसी भी तरह का हो उसको मापता है। दूसरा proximity sensor होता है। proximity sensor जो होता है वो एक तरह का मेटल sensor होता है जो किसी मेटल को सेंस कराने के, जैसे आप कोई लोहा वगैरह या किसी प्रकार कोई मेटल होगा उसको ये सेंस कर लेगा, यानी ठोस जो भी जो धातु होते हैं धातु को सेंस करने के लिए proximity sensor का उपयोग करते हैं। आप देखेंगे एक्सेलेरोमीटर sensor. इसके बाद जो है चौथा जो है देखेंगे आप आईआर sensor. इसका भी उपयोग काफ़ी ज़्यादा आजकल हो रहा है आईआर sensor का। एक तरह के ये photoelectric sensor भी बोल सकते हैं इसको। ये आपका प्रेशर sensor, इसका भी उपयोग आजकल इंडस्ट्री वगैरह में भी काफ़ी बढ़ गया है, क्योंकि इससे एक तरह का ऑटोमेशन भी हो जाता है और मशीनों वगैरह में इस sensor का सबसे ज़्यादा उपयोग हो रहा है, जिससे मैं मतलब लो प्रेशर या हाई प्रेशर पे यूज किया जा रहा है। लाइट sensor, लाइट sensor का भी काफ़ी यूज हो रहा है आजकल। आप देखेंगे सौर ऊर्जा वगैरह में लाइट sensor का यूज करते हैं ताकि वो दिन में बंद और रात में चालू है। ऑटोमेटिक लाइटों के लिए सबसे ज़्यादा इसका यूज करते हैं। Ultrasonic sensor, smoke gas and alcohol sensor, इसका भी उपयोग ऐसे जो ऑफिसों वगैरह में, फैक्ट्रियों वगैरह में इसका भी उपयोग काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। आप चाहें तो इसको घर में भी लगवा सकते हैं, जिससे कि आपका गैस लीकेज हो या किसी प्रकार का, मतलब अगर गैस लीकेज होगा या घर में आग लग गई तो ये जो स्मोक और ये जो गैस अल्कोहल किसी तरह का जो जो भी धुआँ होगा उसको सेंस करके और ये एक तरह का एक हूटर या अलार्म बजा देगा। टच sensor, Touch sensor, colour sensor. तो कलर जो सेंसर होता है एक तरह से photoelectric sensor ये भी होता है, जैसे आप जिसका उपयोग फैक्ट्रियों में सबसे ज़्यादा हो रहा है आजकल। और ह्यूमिडिटी सेंसर, टिल्ट सेंसर और flow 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 and level sensor, जैसे किसी चीज़ का फ्लो हो रहा है, जैसे आपका वाटर हो गया ये, या गैस हो गया या ऑयल हो गया, मतलब इन सब सेंसरों का सबसे ज़्यादा उपयोग तो इंडस्ट्री में हो रहा है, लेकिन और घरों में भी काफ़ी सेंसरों का उपयोग होता है। कुछ मशीनें आ गई हैं आज के डेट में, जैसे आप देखेंगे कि जो आपका ये आर ओ आर ओ वगैरह लगा हुआ है, आर ओ यू बी जो जो डिवाइसें घर में लगी होती हैं उसमें भी फ्लो मीटर सेंसर वगैरह लगा रहता है, ताकि अगर पानी पानी का फ्लो ना आए तो वो बंद हो जाती हैं। या आगे भर गया आपका टैंक वगैरह भर जाता है तो वहाँ पे भी इस टाइप के सेंसर यूज हो रहे हैं ताकि वो पानी का वेस्टेज ना होने दें। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में तो यहीं तक, क्योंकि अगर आगे इन, इनका डेफिनेशन बताएंगे तो काफ़ी बड़ा वीडियो हो जाएगा। तो आज सिर्फ यही टाइप ऑफ सेंसर पे ही, और नेक्स्ट में हम अलग-अलग पार्टों पे, जैसे temperature sensor हो गया, यानी अलग-अलग एक-एक सेंसरों के बारे में विस्तृत डेफिनेशन और ये कैसे दिखते हैं, कैसे काम करते हैं, उस विषय में वीडियो बनाएंगे। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में लाइक कमेंट करेंगे आप लोग। तो इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।